नमस्कार, मैं दीपाली आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ और देखते हैं आज का दिन यानी कि 30 दिसंबर 2022 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। मेष राशि वालों, जैसी सिचुएशन परिस्थिति आपके लिए चल रही है वैसे ही चलाइए। आज के दिन कुछ नयापन आपके जीवन में ज़रूर आएगा, बदलाव आने की पूरी परिस्थिति बनी हुई है। अब ये नयापन आपकी सोच में, विचारधाराओं में, परिस्थितियों में या कुछ ना कुछ पॉजिटिव चेंज आपकी प्रोफेशनल लाइफ में भी आज के दिन आपको कोई सूचना, संकेत या इंफॉर्मेशन के फॉर्म में देखने को मिल सकता है। अगर आप उस परिस्थिति को पकड़ते हैं, उसको लेकर आगे बढ़ने की चेष्टा करते हैं तो आपके लिए परिस्थितियां अनुकूल होंगी। सब तरफ से आपको पॉजिटिविटी अपनी चीज़ों में देखने को मिलेगी। सोशल रिकग्निशन की जहाँ तक बात करते हैं वो भी आज के दिन इंडिकेटिव है। तो कुछ ना कुछ सामाजिक तौर पर भी और पर्सनल लाइफ या प्रोफेशनल लाइफ में भी आपके लिए कुछ अच्छी खबर आ सकती है। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। वृषभ राशि वालों, आज के दिन स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं फर्स्ट हाफ के दौरान बढ़ सकती हैं, तो स्वास्थ्य के प्रति सचेत और सजग रहने की ज़रूरत है। साथ ही साथ लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव तो सजा होता हुआ नजर आएगा, लेकिन आज के दिन आपके द्वारा लिया गया कोई भी निर्णय अगर आप जल्दबाजी में लेंगे, खासतौर पर निवेश करने के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो वहाँ पर आपको रिव्यू करने की ज़रूरत है। साथ ही साथ आपके परिवार का कोई सदस्य आपको कोई एक इम्पॉर्टेंट महत्वपूर्ण राय दे सकता है, जिसको जो निवेश के संदर्भ में हो सकती है, जिसको अगर आप उसका पालन करेंगे तो देखेंगे कि आपकी परिस्थितियां for the better reasons change होती हुई नजर आ रही हैं। कुल मिला के आज के दिन ध्यान देने की अगर कहीं आवश्यकता है तो वो है आपकी सेहत। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। मिथुन राशि वालों, कामकाज में जल्दबाजी नहीं करनी है। परिस्थितियों को अनुकूल बनाने के लिए जिस तरह का प्रयासरत आप होते हैं, जिस तरह की परिस्थितियों में प्रयास आप करते हैं वो बिल्कुल ठीक है। आपकी मेहनत में कहीं से कोई कमी नहीं है, लेकिन लक फैक्टर आपका अभी अगर फ़िलहाल प्रोफेशनल या फाइनेंशियल मैटर्स में साथ नहीं दे रहा है तो कुछ समय के लिए यानी कि 10-15 दिन के लिए अपने विचारों को जो आप नया करने की सोच रहे हैं उसको थोड़ा सा ऑन होल्ड करिए, अपनी स्ट्रैटेजी को रिव्यू करिए। पॉजिटिव अगर अपने आप को बनाना है तो अपॉर्चुनिटीज़ को और ज़्यादा मल्टीप्लाई करने की कोशिश करिए और सूझबूझ का परिचय देते हुए आज के दिन निर्णय लेने की ज़रूरत है। अगर हो सके तो अगर इसको पोस्टपोन कर सकते हैं कोई महत्वपूर्ण निर्णय जो फाइनेंसेस से या करियर से संबंधित हैं तो आपके लिए ज़्यादा यूज़फुल हो सकता है। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वालों, आज के दिन आपका समानता जाएगा, कुछ खास उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा। जैसे परिस्थितियां जिस प्रकार से चल रही हैं चलती रहेंगी। आ, परिवार के सदस्यों का सपोर्ट भी बना रहेगा। परिवार की सहायता से कुछ महत्वपूर्ण निर्णय ले भी पाएंगे, उन चीज़ों पर अमल भी कर, कर पाएंगे। लोग आपका साथ देने के लिए आप खड़े रहेंगे। जहाँ पर आपको पहले लोगों से मदद मांगने की ज़रूरत पड़ती थी, अब आपको ये पता है कि लोग आपके लिए खड़े हैं, लेकिन किस समय किससे मदद लेनी है वो आपका एक विलफुल या मैं कहूँगी समझदारी या सूझबूझ का परिचय देने का निर्णय हो सकता है। साथ ही साथ कामकाज के सिलसिले में हो सकता है आपकी छोटी मोटी ट्रैवल इंडिकेटिव हो, वहाँ पर आपको स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा सचेत रहने की ज़रूरत है। बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए।
सिंह राशि वालों, सिचुएशंस आपके लिए पॉजिटिव है, मन आपका कॉन्फिडेंट है, कहीं से कुछ मुझे नेगेटिव सिनेरियो नहीं देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ आज के दिन आपकी भी कोई ना कोई ट्रैवलिंग इंडिकेटिव अगर है कामकाज के सिलसिले में, तो आपको अगर आप ड्राइव करते हैं तो ड्राइव सोच समझ के करना है, रैश ड्राइविंग नहीं करनी है। साथ ही साथ आज के दिन डाइजेस्टिव संबंधित आ, आ, कोई भी परेशानी आपको हो सकती है तो आपको उस पे, पेट पे या लोअर एब्डोमेन में या डाइजेस्टिव संबंधित सिस्टम से संबंधित सिचुएशंस को कंट्रोल में करने की कोशिश करनी चाहिए। लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव आपके फेवर में आता हुआ नजर आया आएगा या नेगोशिएट करने की परिस्थिति अब बनेगी। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वालों, परिस्थितियां अनुकूल हैं, मन आपका शांत है। सामाजिक तौर से जो आपकी ओवरऑल जो परिस्थिति है उसमें जो इजाफा हुआ है वो काबिल तारीफ़ है। इसी तरह से इसी मोड से चलते रहिए, आपको सब तरफ पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। परिवार के उन सदस्यों का आज के दिन आपको सपोर्ट भी मिलेगा जो लंबे समय से आप ट्राई कर रहे थे, आपको सपोर्ट नहीं दे पा रहे थे। कहने का मतलब यह है कि कुल मिला के आपके लिए पॉजिटिविटी सब तरफ से इंडिकेटिव है। किस तरह से बखूबी आप चीज़ों को समेटते हैं, संभालते हैं, आगे बढ़ते हैं, वो निर्णय आपके लिए प्रभावशाली आज के दिन माना जाएगा अगर वो फाइनेंशियल मैटर से संबंध रखता है तो। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों, आपको गले संबंधित कोई रोग हो सकता है, गले में कोई प्रॉब्लम हो सकती है। साथ ही साथ आज के दिन आपका चिड़चिड़ापन भी बढ़ सकता है। कार्यक्षेत्र में वाणी का इस्तेमाल सोच समझ के करना है, शब्दों का चयन सोच समझ के करना है। कम्युनिकेशन क्रिस्टल क्लियर रखते हुए किसी भी मेल का, किसी भी कॉरेस्पॉन्डेंस का कार्यक्षेत्र में आज के दिन जवाब देने की कोशिश करनी है। जल्दबाजी में आज के दिन लिया गया कोई भी निर्णय आपके लिए नेगेटिविटी ला सकता है, इसलिए सूझबूझ का परिचय आपको देना है। जिस व्यक्ति विशेष के साथ आपको लगता है कॉन्फ्लिक्टिंग सिनेरियोज अराइज हो सकती हैं, आज के दिन उन परिस्थितियों को, सिचुएशंस को अवॉइड करने की कोशिश करें। परिवार का साथ बना रहेगा, परिवार का सपोर्ट बना रहेगा, जो आपके कॉन्फिडेंस लेवल को इंटैक्ट रखेगा। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। वृश्चिक राशि वालों, जैसी परिस्थिति चल रही है वैसे ही चलाई चलाइए, कुछ खास उतार चढ़ाव चीज़ों में, परिस्थितियों में आपको देखने को नहीं मिलेगा। परिवार की तरफ से आज के दिन कोई इंपॉर्टेंट डिस्टेंस, कोई इंपॉर्टेंट डिसीजन आ सकता है। और जहाँ तक आपको कार्यक्षेत्र में और पॉजिटिविटी लाने का जो आपकी एक प्लानिंग है, जिस तरह से आप आगे बढ़ते हैं, उसमें आपको थोड़ा सा रिव्यू करने की ज़रूरत है। यानी कि आपकी करियर पे जो फोकस्ड अप्रोच है उसमें कुछ ना कुछ स्ट्रैटेजी को रिव्यू करके चलिए। जो लोग नौकरी चेंज करने के इच्छुक थे या उनके पास कोई दूसरा ऑप्शन या ऑफर आ रहा है, उसको सीरियसली एक्सप्लोर करना है, क्योंकि ये आपके लिए काफ़ी अच्छी परिस्थिति करियर के पॉइंट ऑफ व्यू से बना सकता है। निजी व्यवसाय अगर आपका है तो व्यापार की वृद्धि की या उसके एक्सपेंशन की परिस्थिति बनी हुई है।
बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। धनु राशि वालों, आपकी सिचुएशंस इंटैक्ट हैं, जैसे चल रही थी चलती रहेंगी, धन की कमी नहीं होगी। धन अर्जित करने के कुछ ना कुछ और मल्टीपल इनकम के रिसोर्सेज आज के दिन आपको देखने को मिलेंगे। कुछ नया भी कर सकते हैं क्योंकि आज के दिन आपका क्रिएटिव एक्यूमन थोड़ा सा हायर साइड पे रहेगा। साथ ही साथ कार्यक्षेत्र में सूझबूझ का परिचय देना है, जल्दबाजी में कोई भी डिसीजन नहीं लेना है। उन सभी तथ्यों को आप रिव्यू कर सकते हैं जहां पर आपने फाइनेंशियल मैटर्स में पहले पिछले कुछ दिनों में कोई निर्णय लिया हो और वो थोड़ा सा नेगेटिव गया हो, यानी कि इन्वेस्टमेंट पैटर्न को ध्यान में रखते हुए जहां पर आपके रिटर्न्स अच्छे हों, सूझबूझ का परिचय दीजिए, जल्दबाजी निवेश करने में ना करें। साथ ही साथ आज के दिन परिवार के साथ बिताया गया समय आपको और ज़्यादा रेजुमिनेट करके जा सकता है। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। पॉजिटिव रहिए मकर राशि वालों, स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं आपको सता सकती हैं, लेकिन अगर आपने सही समय पे इलाज कराया तो उसकी परिस्थिति आप उस विषम परिस्थिति से भी निकल जाएंगे। साथ ही साथ परिवार में अपने भाई बहन से आज के दिन छोटा मोटा विवाद हो सकता है, बहस हो सकती है, तो शब्दों का प्रयोग सोच समझ के करने की ज़रूरत है। लंबे समय से चल रहा अगर कोई लीगल तनाव होगा तो उसका निर्णय या परिस्थिति आपके फेवर में अप टर्न करेगी। साथ ही साथ आज के दिन अनएक्सपेक्टेड हेल्प आपको आपके किसी परम मित्र से मिल सकती है, वो आपको कोई वैल्यूबल एक डिसीजन ले सकता है आपके बिहाफ पे, या आपको कोई वैल्यूबल राय दे सकता है, मशवरा दे सकता है। अगर आप उसको फॉलो करेंगे तो आपकी परिस्थिति और ज़्यादा पॉजिटिव होती हुई नजर आएगी। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कुंभ राशि वालों, आज का दिन आपके लिए करियर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा बेहतर साबित हो सकता है। विजिबिलिटी आपकी बनी रहेगी, पॉजिटिविटी के साथ कॉन्फिडेंस लेवल भी आज के दिन आपका अप रहेगा, पराक्रम में वृद्धि रहेगी, सामाजिक प्रतिष्ठा भी आपके लिए पॉजिटिव है। कुल मिला के आज के दिन अपनी गुडविल को या साख को ध्यान में रखते हुए कोई महत्वपूर्ण निर्णय आप ले सकते हैं जो आपके करियर के लिए एक नया लीप माना जा सकता है। साथ ही साथ साथ आज के दिन रेफरेंस के थ्रू या किसी जानकार के थ्रू जॉब चेंज करने की परिस्थिति बनती हुई नजर आ रही है। साथ ही साथ जिन लोगों का निजी व्यवसाय है उसमें कुछ ना कुछ नया प्रोडक्ट लाइन का ऐड करना या कुछ नया करना जो कि आगे जाकर बेनिफिशियल हो सकता है, उसकी परिस्थिति भी बन रही है। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी, मन आपका शांत रहेगा, विचारधाराएं प्रबलतम शिखर को छूती हुई नजर आएंगी। लंबे समय से चल रहा अगर कोई तनाव होगा तो वो भी साझा होगा, परिवार के सदस्य आपकी बात को मानेंगे, पॉजिटिविटी परिवार में भी बनी रहेगी। क्वालिटी टाइम परिवार के साथ बिताइए जिससे कि आप अपने आप को रेजुविनेट कर पाएँ और आगे आने वाली सिचुएशंस के लिए अपने आप को पॉजिटिव रहकर और बेहतर तरीके से तैयार कर पाएँ। आज के दिन अगर आपको चिंता करने की ज़रूरत है तो निजी संबंधों पर आज के दिन ध्यान देने की ज़रूरत है। छोटे मोटे कन्फ्यूजन्स को ना पनपने दें क्योंकि ये छोटा मोटा कन्फ्यूजन कुछ दिनों में जाकर बड़ी एक विषम परिस्थिति रिलेशनशिप के पॉइंट ऑफ व्यू से लेकर आ सकता है। कुल मिला के आज के दिन कम्युनिकेशन को क्लियर रखना है, क्रिस्टल क्लियर रखते हुए आगे बढ़ना है, चाहे वो प्रोफेशनल फील्ड हो आपका या आपका रिलेशनशिप का मैटर हो। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।